Hey all media students, welcome to Media World. आपको यहाँ mass communication के सिलेबस के सारे टॉपिक्स देखने, पढ़ने और सीखने को मिलेंगे, जहाँ मैं उसे एक्सप्लेन करूँगी। तो आज हम पढ़ेंगे History of Transmission, जिसमें कैसे रेडियो के द्वारा फर्स्ट Transmission हुआ था और उसे किन लोगों ने किया था। तो आइए इसके बारे में आगे जानते हैं। एक बार एल्बर्ट आइंस्टाइन से पूछा गया कि रेडियो के बारे में कुछ बताइए, तो उन्होंने जवाब दिया कि ये जो आप वायर telegraph देख रहे हो, ये एक बहुत बहुत बड़ी बिल्ली है। अगर आप इसकी पूंछ न्यूयॉर्क में खींचोगी तो इसका सर जो कि लॉस एंजल्स में है वहाँ पे आ रिएक्ट करेगी। क्या आपको ये समझ में आया? तो ये जो रेडियो है वो बिल्कुल ऐसे ही काम करती है। आप सिग्नल को यहाँ से भेजते हो और फिर वो वहाँ पे पहुँचती है। The only difference is there is no cat. Einstein ने Radio Transmission को, जो कि एक wireless Transmission है, उसे telegraph का एक एग्जाम्पल लेके समझाया, जो कि वायर असिस्टेड Transmission है। सैमुअल एफ मोर्स ने 1837 को telegraph और मैसेजेस को इन्वेंट किया in the form of codes, जो कि वायर और केबल यानी तार के द्वारा भेजा और प्राप्त किया जाएगा। ये इन्वेंशन पूरे विश्व में पहली बार मानव जाति के बीच लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन का माध्यम बना। In the United States alone, 20 companies started telegraphic communication with approx 23,000 miles of wire. Telegraph की Transmission प्रोसेस काफ़ी ही सिंपल थी। मैसेजेस को कोड्स में कन्वर्ट की जाती थी। ये कोड्स इलेक्ट्रिक इम्पल्स के रूप में रहती है और फिर वायर के द्वारा रिसीवर तक पहुंचती थी, जहां फिर वो कोड्स मैसेजेस में वापस डिकोड करी जाती थी। फिर बहुत जल्द लॉन्ग डिस्टेंस wireless Transmission की खोज हुई। In 1876, Alexander Graham Bell patent an apparatus for transmitting vocal और अदर साउंड टेलीग्राफिकली, जिसे आज के ज़माने में उसे टेलीफोन कहा जाता है। रेडियो न केवल telegraph और टेलीविज़न के आविष्कार के लिए बल्कि अन्य आविष्कारों और वैज्ञानिकों का भी माध्यम बना। उसके बाद जर्मन फिजिसिस्ट हेनरिच हर्ट्ज, उन्होंने प्रूफ किया कि electric waves can be transmitted and received wirelessly. पर हर्ट्ज ने सोचा कि इसका कोई भी वास्तविक में प्रैक्टिकल यूज़ नहीं है। पर इटालियन साइंटिस्ट गैलीलियो मार्कोनी उनके ये इन्वेंशन से काफ़ी प्रभावित हुए और उन्होंने इसका एक्सपेरिमेंट इटली में शुरू कर दिया। पर वहाँ पर इटालियन गवर्नमेंट ने उनके इस एक्सपेरिमेंट पे रोक लगा दी। तब फिर वो वहाँ से इंग्लैंड आ गए और उन्होंने वहाँ पर पहली बार स्पोर्ट्स इवेंट को ब्रॉडकास्ट किया थ्रू wireless telegraphy, जिसके लिए उन्हें 1901 में नोबेल प्राइज़ से भी सम्मानित किया गया। उसके बीच Sir J C Bose invented an instrument which was used by Marconi to receive the radio signal for his first transatlantic radio communication in 1901.
इनके इस इन्वेंशन के बाद लोग दावे करते हैं कि सर जेसी बोस ही रेडियो के रियल इन्वेंटर हैं। To continue with the contribution made to the success of radio, अगला नाम आता है निकोला टेस्ला का, जिन्होंने tesla coil को इन्वेंट किया, जो कि एक इंडक्शन कॉइल है और बहुत ही ज़्यादा आज रेडियो के वर्किंग के लिए यूज़ होता है। टेस्ला ने wireless transmission of energy waves को भी पब्लिकली साबित किया 1891 में। टेस्ला के इस इन्वेंशन के बाद आज के ज़माने में चल रहे सक्सेसफुल wireless radio बनाने के लिए भी दुनिया भर के अन्य साइंटिस्ट ने भी ढेरों इन्वेंशन किया, जैसे कि Swedish scientist Ernest Alexanderson developed alternator to make the transmission of speech. फिर कैनेडियन साइंटिस्ट रेजिनाल्ड फेसेंडन, उन्होंने साउंड और रेडियो कैरियर वेव्स दोनों को एक साथ कंबाइन करके रेडियो की wireless transmission, जिससे एक जगह से दूसरे जगह विदाउट एनी सिग्नल डिस्टॉर्शन के साथ पहुंचाने का आविष्कार किया। इसके बाद कई अन्य साइंटिस्ट जैसे लीडी फॉरेस्ट, जो कि फादर ऑफ अमेरिकन रेडियो भी कहलाते हैं, Alexander Popov, sir Oliver Lodge, Amos Tolliver, Edward Branly जैसे नाम रेडियो के सक्सेसफुल इन्वेंशन में अपने आविष्कारों के ज़रिए कंट्रीब्यूट करते हैं। तो ये थी रेडियो की फर्स्ट transmission की स्टोरी कि वो कब और कहाँ इस दुनिया में आई और किसने लाया, जो कि आरजे यानी radio jockey के सिलेबस को समझने में काफ़ी मैटर करती है। सो, हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा अर्ली Radio Transmission, कि रेडियो को आविष्कार करने का आइडिया कहाँ से आया, किससे और कब। So till then keep learning and आपको जो भी टॉपिक समझ में ना आए mass communication के सिलेबस से, आप वो नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं उसे एक्सप्लेन कर दूंगी। Thanks for watching my channel, that is Media Material. Have a nice day.